Hello, good evening everyone, this is chefadeelwilliam और आज एक बार फिर आप लोगों को welcome करता हूं मैं अपने न्यू व्लॉग में। और आज का जो व्लॉग है बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि मैं आपको दिखाने वाला हूं मज़ेदार खाने कैसे बनते हैं पकवान सेंटर में। और आज का व्लॉग है पकवान सेंटर का, और जो खाना बना रहा है वो बहुत ही ज़बरदस्त शेफ़ है और उनने अपना पकवान सेंटर बनाया है और मेरा बहुत अच्छा दोस्त भी है, शेफ़ है, chefahsan. कैसे हैं?
अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह का शुक्र।
और ये बंदा बहुत ज़बरदस्त शेफ़ है और इन्होंने अपना पकवान सेंटर बनाया और पहले भी इस इससे पहले भी ये मतलब काम कर रहे थे और इनके हाथ का खाना मैंने बहुत बार खाया है और आप लोगों ने भी टेस्ट किया होगा। जितने लोग हमारे पास अफ्तारी करने आते थे, अफ्तारी में जितना भी खा, खाना बनता था वो एहसान भाई बनाते थे। एहसान भाई, क्या बोलना चाहेंगे आप मेरे व्यूअर्स को?
मैं ये बोलना चाहिए चाहूँगा, सबसे पहले तो शुक्रगुजार हूँ कि अदील भाई ने थोड़ा सा टाइम निकाला मेरे लिए। दूसरी बात,
सो व्यूअर्स, chefahsan बना रहे हैं Gajar Ka Halwa और इसकी जो फुल वीडियो है वो भी आपको दिखाई देंगे हम। और जी शेफ साहब, थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बता दें कि आपने कहाँ से सीखा था और कैसे आप पकवान सेंटर के तरफ आए हैं, ये थोड़ा सा हमारे कुछ व्यूअर्स को आप अपने बारे में बता दें।
जी बिल्कुल मैं बताता हूँ। मैंने जब शुरू किया था काम तो एक मैंने जब काम शुरू किया था तो एक पार्टनरशिप पे शुरू किया था। आज अल अल्हम्दुलिल्लाह अपना काम है, अपना पकवान है। और दूसरी बात, मैंने सीखा है, शहजाद भाई हैं पकवान वाले, बड़ा अच्छा काम करते हैं वो भी। यहीं पर ये नासिर जम पे माशाल्लाह पकवान, वो मेरे उस्ताद हैं, उनका शुक्रगुजार है कि उन्होंने यहाँ तक मुझे पहुँचाया। सबसे बड़ी सपोर्ट उन्होंने की है। उसके बाद मुस्तफ़ा उस्ताद हैं, उन्होंने भी मुझे चीज़ें सिखाई हैं, चीज़ें बताई हैं कि ऐसे होगा ऐसे होगा, सारा कुछ यानी कि मुझे समझाया। मैं अपनी वालदा का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वालदा की दुआओं से यहाँ तक पहुँचा हूँ, उनका लाख लाख शुक्रगुजार।
खानों के टेस्ट का शहंशाह इसको मैं बोलता हूँ, और ये जितनी मासूम इनकी शक्ल है और उससे कई ज़्यादा ख़तरनाक ये खाना बनाते हैं।
Gajar Ka Halwa रेडी है।
और एहसान भाई बताएं कि आपके पकवान सेंटर में अगर कोई ऑर्डर देना चाहे और या फिर कोई आप विज़िट करना चाहे और कैसे यहाँ पे आ सकते हैं, एड्रेस बताएं और कॉन्टैक्ट नंबर।
यहाँ पर एड्रेस है, लग जाता है पी एन टी गेट के बिल्कुल सामने थल्ला है, रफ़ीक बिलाको वाला मशहूर है थल्ला, और उसके साथ है वफा मस्जिद। वफा मस्जिद के साथ ही हमारा पकवान सेंटर है, नज़ीर पकवान हाउस। तो कॉन्टैक्ट नंबर है मेरा zero three triple one zero four one six zero seven.
और आप इनको कॉल करके आप इनको ऑर्डर दे सकते हैं। और डिलीवरी चार्जेस पता नहीं है कि नहीं है, लेकिन वो
फ़िलहाल डिलीवरी चार्जेस नहीं है हमारे।
जी। और नियर मतलब कोरंगी लांडी के अंदर डिलीवरी चार्जेस बिल्कुल नहीं है, डिलीवरी फ्री है और आप इनको ऑर्डर दे सकते हैं।